तालिबानी प्रवक्ता सुहेल शाहीन ने कई और मुद्दों पर भी अपनी राय रखी है अफगानिस्तान में तालिबान सरकार का पक्ष रखते हुए अपनी नीती स्पष्ट की इसके साथ है सुहेल शाहिन ने कश्मीर और उईगर मुसल्मान के मुद्दे पर भी तालिबानी नजरियास पश्च किया इस रपोर्ट में आपको दिखाते है तालिबान दुनिया भर से अच्छे रिष्टे चाहता है पुरी दुनिया के सामने वो अपनी पॉजिटिव इमज पेश करने में लगा है एक बर फिर उसने शान्ती सहियोग और विकास पर जोर दिया है TV9 भारत वर्ष पर वर्ल्ड एक्सक्रूसिफ बाचीत में तालिबानी प्रवक्ता सुहेल शाहिन ने पुरी दुनिया के सामने कश्मीर और उईगर मुसल्मानों की मुद्दे पर अपना पक्ष रखा है साथ ही चीन पाकिस्तान को तो टूप कहा है सुहेल शाहिन ने कहा कि कश्मीर को लेकर तालिबान की नीती साफ है कश्मीर पर तालिबान पाकिस्तान का साथ कभी नहीं देगा इसके साथ ही उईगर मुसल्मानों की मुद्दे पर अपना पक्ष रखते हुए सुहेल शाहिन ने कहा उगर का मसला चीन का अंदरूनी मामला है उगर को भी अपना हक मिलना चाहिए वही आगे अफगानिस्तान की ताजा हालातों का जिक्र करते हुए सुहल शाहिन ने महिलाओं को लेकर अपनी सरकार की नीतिस पश्ट की सुहल शाहिन का कहना है कि उनकी हकूमत में महिलाओं को सिक्षा और काम करने का हक मिलेगा बाकी मुल्कों की तरह यहां भी महिलाओं दफ्तर और बच्चियां स्कूल जाने लगी है लेकिन महिलाओं के लिए इसलामी हिजाब पहनना जरूरी है तालिबानी शासकों का दावा है कि ये 20 साल पुराना तालिबान नहीं है ये नया तालिबानी शासन है महिलाओं को लेकर जो वादा किया था वो निभाया है झालिबानी शासन है